Okay, hello student, look at the question 5.16। मैंने ऑलरेडी फिगर बनाया हुआ है, लेकिन पहले हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिगर पे जाएंगे। Two masses 8 kg and 12 kg are connected at the two ends of the light inextensible string that goes over a frictionless pulley. मैंने ऑलरेडी वो पुली बनाया हुआ है और आप यहाँ से मास भी लिखे तो हमें m1 और m2 का दिया हुआ है। और उसके बाद क्या है, find the accelerations of the masses and the tension in the string when the masses are released. ठीक है, पहले देखते हैं छोटा वाला मास m1 मैं लिख लेता हूँ पहले। m1 is equal to कितना दिया हुआ है, 8 kg। उसके साथ साथ m2 is equal to 12 kg। तो यहाँ से हम लोग दिखा सकते हैं कौन सा m1 और कौन सा m2। ये होगा अपना m1 और ये होगा अपना m2। ठीक है, तो उसके हिसाब से हम लोग अभी आगे कैलकुलेशन करेंगे। और उसके साथ साथ क्या बोला है, we have to define the acceleration. क्या बोला है, एक्सेलरेशन, ये डिफाइन करना है। और जब भी ये रिलीज होगा तब हमें उसका टेंशन डिफाइन करना है। सो दो चीज़ यहाँ पे डिफाइन करना है। पहले फिगर को समझना बहुत ज़रूरी है, तो पहले हम फिगर ही समझेंगे। समझ लीजिए, पहले यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शंस में कौन सा फोर्स लगेगा, ये यहाँ पे m2 है तो यहाँ पे लगेगा m2g, तो इसके अपोजिट में लगेगा टेंशन फोर्स। और इसके साथ साथ ब्लॉक डाउनवर्ड में आ रहा है तो एक्सेलरेशन क्या कौन सा रहेगा, एक्सेलरेशन के डायरेक्शन वुड बी डाउनवर्ड। उसी तरह यहाँ पे m1g तो डाउनवर्ड में ही लगेगा, टेंशन उसके अपोजिट ही लगेगा, लेकिन ब्लॉक अपवर्ड डायरेक्शंस में जा रहा है तो एक्सेलरेशन की डायरेक्शंस क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शंस में होगी। अब बड़ी बात क्या है, हमें उसके ऊपर से इक्वेशन लिखना है। चलो पहले इक्वेशन के लिए यहाँ मैं एक लाइन बना देता हूँ। पहला इक्वेशन कैसे लिखेंगे, पहला पहला हमें सिर्फ F लिख देना है। अब देखो पहले m1 की बात करते हैं। चलो m1 में एक्सेलरेशन कहाँ डायरेक्शन में जा रहा है, अपवर्ड में जा रहा है। अपवर्ड में कौन है, टेंशन, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे टेंशन T। और इसके अपोजिट में कौन है, m1g, तो अपोजिट है, दैट्स वाई हमें क्या लिखना है, माइनस एम वन जी। जिस डायरेक्शंस में जा रहा है उसे वो चीज़ को हमें पॉजिटिव लेना है, ये चीज़ दिमाग में रखिएगा। और F की जगह हम क्या लिखेंगे, m one A is equal to T minus m one G, that's become equation number one. अब इक्वेशन टू की बात करें तो थोड़ा ऊपर चले जाते हैं। चलो इक्वेशन टू के लिए अब यहाँ पे देखिए, इक्वेशन टू के लिए, अब टू के लिए कहाँ पे F पहले लिख ही देना है हमें, ठीक है। अब एक्सेलरेशन कौन से डायरेक्शंस में, acceleration in a downward directions, और डाउनवर्ड डायरेक्शंस में कौन है यहाँ पे, एम टू जी, तो M two G would be positive और इसके अपोजिट में टेंशन फोर्स रहता है तो वो हो जाएगा अपने लिए नेगेटिव। और यहाँ पे हम लोग F की जगह पे क्या लिखेंगे, F की जगह पे हमें लिखना है M two A is equal to M two G minus T, equation number two. अब यहाँ पे इक्वेशन वन और इक्वेशन टू का यूज़ करके हमें पहले एक्सेलरेशन डिफाइन करना है और उसके बाद हम टेंशन डिफाइन करेंगे। चलो तो अब हम लोग चलते हैं आगे के लिए। एक काम करते हैं, पहले इक्वेशन नंबर वन की बात करें। इन वन इन वन हम लोग क्या करते हैं, ये एम वन जी को इधर लेके आते हैं, M one A plus M one G is equal to T हो गया। इसी तरह इसी तरह हम लोग क्या करते हैं, ये टी वाला सेकंड में सेकंड में ये टी हमारा पॉजिटिव है और ये हमारा जी, तो ये इधर लेके आ जाए तो ये हो जाएगा, ये नेगेटिव है तो इधर लेके आ जाए तो पॉजिटिव हो जाएगा, ये हो गया पॉजिटिव। एम टू जी इस तरफ और इसे इस तरफ लेके आइए तो ये हो गया माइनस एम टू ए, ठीक है। अब यहाँ एक काम करो, यहाँ पे देखो दोनों में फॉर्मुलेट क्या हुआ है, दोनों में यहाँ जो फॉर्मुलेट हुआ है वो है टेंशन टी। तो यहाँ पे इस इक्वेशन से हम लोग क्या डिफाइन करेंगे, यू कैन सी दैट, आप लोग अब देख सकते हैं इन दोनों को। Now comparing, now comparing equation, now comparing, तो यहाँ पे हम लोग पहला पहला ये इक्वेशन लिख लें, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, M one A plus M one G. उसी तरह फ्रॉम दिस इक्वेशन टी की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, M two G minus M two A. Okay, एक काम करें, ए वाला टर्म साथ में कर देते हैं और जी वाला टर्म, ठीक है। तो ये वाला टर्म है उसे इधर लेके आइए और ये वाला टर्म इधर चला जाएगा, तो यहाँ पे एम वन ए ये टर्म इधर आ जाए तो प्लस एम टू ए। उसी तरह यहाँ पे हमें क्या लिखना है, हम लोग लिख सकते हैं एम टू जी माइनस, ये इधर आ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस एम वन जी। चलो अब इन दोनों में से पहला, इन दोनों में से पहले यहाँ की बात करें तो acceleration common, A common, M one plus M two, ऊपर में से G common which is M two minus M one. अभी जब भी इस तरह का एग्जाम्पल हो तो आप एक्सेलरेशन का ये फॉर्मूला डायरेक्ट लगा सकते हो। आप M two minus M one और ये डाउनवर्ड में आ जाएगा M one plus M two, direct लगाओगे तो भी चलेगा, लेकिन कैसे है आया वो मैंने पूरा प्रूव करके दिखा दिया। चलो अब हमें उस सब की वैल्यू पता होना चाहिए, तो पहले वैल्यू की तरह चलते हैं, तो पहले देख ही लेते हैं उसका वैल्यू क्या है। एम वन और एम टू का हम लोगों ने लिखा है M one eight K G और एम टू ट्वेल्व के जी। तो सभी वैल्यू हम लोग यहाँ यूज़ करेंगे अभी, एट के जी अंदर ट्वेल्व के जी। उसके बाद उसका जो आंसर आएगा वो हम लोग लिखेंगे। चलो यहाँ पे एम टू हमारे लिए क्या है, एम टू हमारे लिए ट्वेल्व के जी है, we should have to write the twelve. तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे पहले जी का value, G will be ten, उसके बाद ट्वेल्व माइनस एट और डाउनवर्ड में twelve plus eight, twelve plus eight, ठीक है। चलो ये टेन एज इट इज़ रहने दीजिए, ट्वेल्व माइनस एट वो हो गया फोर, और ये डाउनवर्ड में ट्वेल्व प्लस एट हो गया ट्वेंटी, ये zero zero cancel out, two two ज़ा फोर, ये टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये हो गया अपना एक्सेलरेशन, पहला का answer acceleration A, which is our first answer. Now go through the next one, tension define करना है, ठीक है। तो कोई भी इक्वेशन उठा लेते हैं, क्या करते हैं, चलेगा ये वाला और ऊपर चला जाए, पहला वाला जो इक्वेशन उसे उठा लेते हैं। तो पहला इक्वेशन हमें क्या मिला था, टेंशन वाला इक्वेशन, ये देखिए वी हैव दिस इक्वेशन। तो मैं वो इक्वेशन यहाँ लिख लेता हूँ, T is equal to M one A plus M one G, इन दोनों में से M one common, A plus G, where the M one is eight, ठीक है, M one is eight, where the acceleration हमें क्या मिला, acceleration we will get the two metre per second, G का वैल्यू हम लोग ले रहे हैं टेन, तो एट इंटू ट्वेल्व, ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स न्यूटन, ठीक है। यहाँ मैंने बड़े अक्षरों में लिखा है, वहाँ पे छोटे अक्षरों में लिखा था क्योंकि एग्जाम्पल बड़ा है, आप ये पूरा एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हो अब इस छोटे से टैब में, लेकिन आपको थोड़ा जूम करके यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से, ठीक है। So this is your answer. Query हो तो ज़रूर से मैसेज कीजिएगा और बुक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। Thank you and take care, bye.